नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Yes Bank Ltd के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Yes Bank Ltd को लेकर जो है आज दो latest news अपडेट हुई है और इस न्यूज़ को जानना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। यदि आप लोगों ने Yes Bank Ltd में अपने पैसे को निवेश किया है या निवेश करने की सोच रहे हैं तो बने रहिए Jk EduTech के साथ और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज जो दो न्यूज़ है, जो सबसे पहला इंपॉर्टेंट न्यूज़ है दोस्तों Yes Bank का NPA, क्योंकि Yes Bank का जो NPA है Yes Bank के लिए खतरा बन रहा था, उसका भी रास्ता यहाँ पर साफ होता हुआ नजर आएगा। और आज की डेट में Yes Bank Ltd में एक और डील हुई है cryptocurrency में, और ये किस प्रकार की हुई है, इससे जो है Yes Bank Ltd को किस प्रकार का फ़ायदा हो सकता है, सारी चीज़ों को कवर करेंगे इस वीडियो में। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप करके मत जाइएगा, वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए दो, दो दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला कि Yes Bank Ltd के जो NPA है उसको लेकर और बैड लोन को लेकर जो है सुप्रीम कोर्ट ने साफ यहाँ पर अपना फैसला सुनाया था। उसके बाद जो है यहाँ पर आरबीआई और गवर्नमेंट भी हरकत करते हुए नज़र आ रही है। जी हाँ दोस्तों, 500 करोड़ रुपए से ज़्यादा NPA वाले 80 बैंक खाते जो है bad bank के हवाले होंगे। अब इससे फ़ायदा क्या होगा? जी हाँ दोस्तों, जिस कंपनी का या जिस बैंक का जिस बैंक का यदि 500 करोड़ से ज़्यादा का NPA है तो उनको जो है सीधे अब bad bank के हवाले किया जाएगा। तो bad bank क्या है? Bad bank आपको पता है कि जून के पहले सप्ताह में bad bank चालू हो जाएगा। तो bad bank के लिए एक कंपनी बनाई गई है NARCL, यानी कि national asset reconstruction company. India में 80 ऐसे मतलब बैंक्स हैं, 80 ऐसे खाते हैं जिनको जो है bad bank के हवाले किया जाएगा और जो है 500 करोड़ से ऊपर का इनका NPA है और नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के हवाले यदि इनको कर दिया जाता है तो फिर इनसे जो है इनके जो खातों का NPA है उसको जो है क्लीन किया जाएगा। क्योंकि दो महीने पहले एक न्यूज़ आई थी कि बैंकों में जो है अगर वही खातों से बाहर देखा जाए तो तकरीबन 2 लाख करोड़ रुपए से अधिक का जो है bad bank का लोन पड़ा हुआ है, यानी बैंक में जो है कर्जा फंसा हुआ है 2 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा। आप सोच सकते हैं कि अमाउंट सौ करोड़ दो सौ करोड़ नहीं है दोस्तों, 2 लाख करोड़ रुपए से की अधिक राशि है। तो अब जो ये नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी बनाया गया है बैड लोन को लेकर, तो इससे जो है बैंकों को एक बहुत बड़ी राहत मिलेगी, क्योंकि बैंकों के लिए सबसे बड़ी सिरदर्दी इस समय NPA को लेकर है। आपको बता दें कि हमारे देश की जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं श्रीमती निर्मला सीतारमन जी, उन्होंने जब 1 फरवरी 2021 को इसी साल जब बजट पेश हुआ था फाइनेंशियल ईयर 2021-22 का, तो उन्होंने साफ-साफ यहाँ बोल दिया था कि जितने भी बैंक हैं और उनका इन पे NPA है उनको जो है क्लीन किया जाएगा और उनकी जो बैलेंस शीट है उसको जो है साफ़ सुथरा किया जाएगा। तो इसमें जो है एक और चीज़ है कि NARCL यानी नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को फ्रॉड लोन, यानी यदि कोई बैंक धोखाधड़ी के माध्यम से या कोई कंपनी धोखाधड़ी के माध्यम से बैंक से लोन निकाली है तो वो जो है अब अपने एसेट को जो है एनआरसीएल को जो है बेच नहीं पाएगा, यानी फ्रॉड लोन को जो है यहाँ प्रिवेंट किया जाएगा। तो ये भी एक बहुत अच्छी खबर है। तो अब आपको बता दें कि इससे क्या फ़ायदा होगा। इससे सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि जिन बैंकों का NPA बढ़ा हुआ है उनका NPA कम हो जाएगा, उनकी बैलेंस शीट में जो है इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगी और उनका जो कारोबार है वो पहले की अपेक्षा जो है काफ़ी तेज़ी के साथ इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। क्योंकि जब bad bank, जब जितने भी बैड लोन्स हैं यदि वो क्लियर हो जाते हैं तो फिर बैंक को जो है आगे जाने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि बैंक का मेन प्रॉब्लम होता है NPA. आप किसी भी बैंक की बात करें, चाहे गवर्नमेंट बैंक की बात करें या प्राइवेट सेक्टर की बात बात करें, जो बैंकों के लिए सबसे बड़ी सिरदर्दी होती है वो होती है NPA. क्योंकि यदि बैंक कर्जा देता है और फिर कर्जदार कर्ज देने में असमर्थ हो जाता है, किस्त इरेगुलर हो जाता है, तो उस केस में वो पैसा जो है NPA वाले अकाउंट में चला जाता है, जिससे बैंक का NPA होता है और बैंक की छवि पर जो है प्रभाव पड़ता है। आपको बता दें कि Yes Bank Limited को लेकर जितने निवेशक थे जो पहले Yes Bank Limited में अपने पैसे को निवेश किए थे, वो इसी चिंता से रात दिन परेशान थे कि Yes Bank Limited का NPA का क्या होगा, क्योंकि सारी चीज़ें एक तरफ, technical fundamental deal, promoters holding, mutual fund, सारी चीज़ें एक तरफ और बैंक का NPA एक तरफ। तो अब वो जो है यहाँ पर क्लीन होता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि आपको बता दें कि Yes Bank Limited में तकरीबन चौंतीस हज़ार करोड़ का जो है NPA पड़ा हुआ है, यानी बैड लोन देखा जाए तो चौंतीस हज़ार करोड़। जी हाँ दोस्तों, केवल Yes Bank Limited का। और bad bank का जिनकी खाते में जिनका NPA 500 करोड़ अधिक से 500 करोड़ रुपए से अधिक है, उनको यहाँ पर bad bank के हवाले किया जाएगा। तो आप देखें तो Yes Bank Limited का जो NPA है वो 500 करोड़ रुपए से ऊपर है और तकरीबन चौंतीस हज़ार करोड़ रुपए है। और 44 कंपनियां ऐसी हैं जिन्होंने Yes Bank Limited से ये पैसा कर्ज के रूप में ली है, जिसमें सबसे बड़े डिफॉल्टर अनिल अंबानी ग्रुप, इन्होंने Yes Bank Limited से 12,800 करोड़, उसके बाद एस्सेल ग्रुप और दीवान हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड, ये तीन ऐसे कर्जदार हैं जिन्होंने Yes Bank Limited से जो है सबसे ज़्यादा मोटा रकम उठाया है। और इन्हीं की वजह से देखा जाए तो Yes Bank Limited का NPA जो है बढ़ता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो एक बहुत बड़ी राहत भरी खबर है। इसके साथ साथ येस बैंक में आज फिर एक डील हुई है और ये डील हुई है दोस्तों cryptocurrency Exchange को लेकर, क्योंकि इंडिया में अभी पॉपुलर हो रहा है पूरे वर्ल्ड में एक अलग इस पर एक अलग कॉइन एक्सचेंज होता है, जैसे कि बिटकॉइन होता है, डोज कॉइन होता है, डोगी कॉइन होता है, रिपल होता है। तो जो कॉइन्स होते हैं उनको हम बोलते हैं डिजिटल करेंसी। तो डिजिटल करेंसी, cryptocurrency जिसे हम बोलते हैं, तो cryptocurrency को जो है आपस में एक्सचेंज करने के लिए एक मीडिएटर चाहिए। तो यहाँ पर आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड और Yes Bank Limited जो है शामिल हुए हैं और cryptocurrency Exchange में जो है इन्होंने tieup किया है। किन किन कंपनियों के साथ ये भी डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि पेटीएम पेमेंट बैंक के क्विट करने से जो है इन लोगों को फ़ायदा होगा, क्योंकि पेटीएम पेमेंट बैंक ने जो है अपना करंट cryptocurrency Exchange का जो बिजनेस था उसको स्टॉप कर दिया है और फिर इन दोनों बैंकों को मौका मिला है, आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड और Yes Bank Limited. आपको बता दें कि इंडिया में अभी जो ये ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है cryptocurrency का, जिसमें वजीर एक्स, जेब पे एंड कॉइन स्विच के अलावा कुबर, ये चार ऐसे मेजर्स एक्सचेंज हैं cryptocurrency के लिए जिसके माध्यम से आप बिटकॉइन में ट्रेडिंग करते हैं, डज कॉइन खरीदते हैं या अन्य कॉइन खरीदते हैं। तो यहाँ पर पेटीएम पेमेंट बैंक ने अपनी सर्विस जो है यहाँ पर स्टॉप की है, क्योंकि अब वो जो है इन चार एक्सचेंज को जो है सपोर्ट नहीं करेगा। तो अपनी सर्विस बंद कर देने के कारण जो है इन चारों को एक ऐसा मीडिएटर चाहिए, एक ऐसा बैंकिंग सिस्टम चाहिए जो इनके एक्सचेंज को संभाल सके, क्योंकि कंपनी एक तरफ है, एक्सचेंज एक तरफ है और जो बैंक्स ज़रूर चाहिए, क्योंकि लेन देन तो बैंक के माध्यम से ही होगा ना। तो यहाँ पर Yes Bank Limited और आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड जो है यहाँ पर फ़ायदा उठाते हुए दिख रहे हैं और दोनों बैंकों ने जो है इन चारों कंपनियों के साथ जो है डील की है cryptocurrency Exchange के लिए, जिसमें वजीर एक्स जो है सबसे इम्पोर्टेंट है। वजीर एक्स और स्विच कॉइन जो है इंडिया में सबसे पॉपुलर है। और आपको बता दें कि cryptocurrency में पैसा जो है काफ़ी तेज़ी के साथ बढ़ता है, लेकिन उतना ही रिस्क है। स्टॉक मार्केट से भी ज़्यादा रिस्क यहाँ पर cryptocurrency में है, क्योंकि cryptocurrency आप जो है ट्वेंटी फोर आवर चलता है, ऐसा नहीं कि इसका कोई टाइम फ्रेम है, ये जो है पूरे वर्ल्ड में चलता है। तो जिसके कारण जो है इसमें वोलाटाइल की मात्रा जो है काफ़ी अधिक होती है, उतार चढ़ाव जो है काफ़ी तेज़ी के साथ जो है इसमें होता है। तो बैंकिंग सिस्टम चाहिए इन कंपनियों को सपोर्ट करने के लिए। तो क्रिप्टिक cryptocurrency जो है अभी इंडिया में पूरी तरह से लीगल नहीं हुआ है, लेकिन जल्द ही लीगल हो जाएगा, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट ने यहाँ साफ कर दिया है कि cryptocurrency को मान्यता जो है जल्द ही मिलेगी। और जो हमारे देश के जो युवा पीढ़ी है वो ज़्यादातर जो है बिटकॉइन में अपने पैसे को निवेश कर रही हैं, क्योंकि जिस तरह से बिटकॉइन ने निवेशकों को रिटर्न दिया है, काफ़ी जो है चौंकाने वाले रिटर्न यहाँ पर आए हैं। लेकिन अभी फ़िलहाल में बिटकॉइन की प्राइस जो है लगातार डाउन ट्रेंड में जा रही है, लगातार गिर रही है। तो इस कंडीशन में जो है यहाँ पर रिस्क भी है। तो देखिए, मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ वो केवल जो है एजुकेशनल पर्पस से बनाता हूँ। मैं किसी को भी कभी कोई स्टॉक जो है ख़रीदने या बाई करने की सलाह नहीं देता हूँ। यदि आप कोई स्टॉक अपने मन से बाइंग और सेलिंग करते हैं तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। और हाँ, कभी भी किसी से कर्जा लेकर जो है ट्रेडिंग ना करें, क्योंकि आप यहाँ पर मार्केट में अपना दिमाग लेके आते हैं और कर्ज लेके आते हैं और सोचते हैं कि पैसा जो है यहाँ से बाउंस बैक होगा, डबल ट्रिपल हो जाएगा, लेकिन होता इसका उल्टा है। स्टॉक मार्केट में उतना ही पैसा आप निवेश करें जितना कि आप जोखिम सहन करने की क्षमता रखते हैं, और विशेषकर उधारी लेकर, कर्जा लेकर किसी से भी जो है स्टॉक मार्केट में निवेश ना करें।
लेकिन आप एक, आ, करना ही चाहते हैं तो पहले चीज़ों को सीखिए, क्योंकि जब तक आप यहाँ पर टाइम नहीं देंगे चीज़ें आपको समझ में नहीं आएंगी। आप जो है इसको as a test cricket match की तरह समझ सकते हैं। जितना देर आप टेस्ट क्रिकेट में क्रीज पर टिके रहते हैं उतना ही ज़्यादा रन आप बना पाते हैं और अपनी टीम को जिताने में अहम भूमिका निभाते हैं। तो उसी तरह स्टॉक मार्केट में भी आपको टाइम देना चाहिए, लेकिन होता इसका उल्टा है। तो अभी आप इस चीज़ की प्रैक्टिस कीजिए और बैठने की आदत, इंतज़ार करने की क्षमता जो है अपने अंदर डेवलप कीजिए। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए ताकि हमारा उत्साह बढ़ता रहे। नए हैं और Jk EduTech पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।